हेलो फ्रेंड्स, तो आज वाली क्लास में हम देखने वाले हैं कि constrainedbox क्या होते हैं, कहाँ यूज में आते हैं और कैसे उसको इंप्लीमेंट करना है आपके फ्लटर एप्लीकेशन के अंदर। तो सबसे पहले समझते हैं कि constrainedbox होता क्या है। नाम से समझ में आ रहा है कि constrainedbox यानी कि एक बॉक्स में जहां आप कंस्ट्रेंट्स ऐड कर रहे हैं। कंस्ट्रेंट का मतलब क्या हो गया कि एक बॉक्स की अगर मैं बात करूं तो 2D platform के अंदर बॉक्स के कंस्ट्रेंट्स क्या होंगे, विड्थ या हाइट। अब इनके ऊपर कंस्ट्रेंट लगाना यानी कि इनके ऊपर लिमिट लगाना कि इससे कम विड्थ नहीं होनी चाहिए, इससे कम हाइट नहीं होनी चाहिए। तो जब ये कंस्ट्रेंट्स मैं अपने पर्टिकुलर एक विजिट के ऊपर लगाना चाहता हूं तो मैं उस पर्टिकुलर विजिट को रैप करूंगा एक constrainedbox के अंदर। तो constrainedbox के अंदर हमको मिलता है कंस्ट्रेंट नाम का एक पैरामीटर और उस पैरामीटर के अंदर हम पास करेंगे बॉक्स कंस्ट्रेंट और उन बॉक्स कंस्ट्रेंट्स के अंदर आपको मिलते हैं चार ऑप्शन। वो चार ऑप्शन होता है मैक्स विड्थ और मैक्स हाइट और minimum width and minimum height. तो यहाँ पे आप कंस्ट्रेंट कर सकते हो अपने किसी भी विजिट को by wrapping up with your constraint box के कि मेरे को इससे ज्यादा विड्थ नहीं चाहिए इसके अंदर और इससे कम विड्थ भी नहीं चाहिए। जैसे एक बटन हो गया या कोई भी एक ऐसा टेक्स्ट विजिट हो गया जिसके अंदर कंटेंट बाहर से आ रहा है और मैं एक अप्रॉक्सीमेटली उसकी वैल्यू इतनी डिफाइन कर रहा हूं कि भाई इतना एरिया ये ऑक्यूपाई करेगा। अगर इससे ज्यादा एरिया होता है तो विड्थ वहां पे फिक्स हो जाए, उससे ज्यादा एरिया उसको कैप्चर नहीं करना चाहिए। और एक लिमिटेड मैं मिनिमम विड्थ भी उसको दे सकता हूँ कि भाई इससे कम विड्थ भी नहीं होनी चाहिए, भले कंटेंट इससे कम हो लेकिन ये मिनिमम इसकी विड्थ रहेगी, ये मिनिमम इसकी हाइट रहेगी, ये मैक्सिमम इसकी विड्थ रहेगी और ये मैक्सिमम इसकी हाइट रहेगी। तो इस टाइप का कोई भी अगर आपको विजिट चाहिए रहता है जब भी आप फ्लटर डिजाइनिंग करेंगे तो आपको ऐसे कहीं डिजाइनिंग फेज में आपको ऐसे विजिट्स की भी जरूरत पड़ेगी जहां पे आपको लिमिट करना है कि यार मैक्सिमम इतना रखना है मेरे को विजिट का विड्थ और मिनिमम इतना विड्थ रखना है या मिनिमम हाइट इतनी रखनी, मैक्सिमम हाइट इतनी रखनी है। तो उस केस में आप constrainedbox को यूज कर सकते हैं। तो ये तो हुआ थ्योरेटिकल एक्सप्लेनेशन के constrainedbox होता क्या है और कहाँ यूज में आता है। अब इसको प्रैक्टिकली यूज करके देखते हैं हमारे फ्लटर एप्लीकेशन के अंदर। तो चलते हैं सीधा एंड्रॉइड स्टूडियो के अंदर। फिर से मैं बता रहा हूँ आप VS code भी यूज कर सकते हैं, it's just the difference of the ID, बाकी पूरा का पूरा प्रोसेस सेम ही रहेगा। ठीक है, तो यहाँ मैंने एंड्रॉइड स्टूडियो ओपन कर लिया है और एंड्रॉइड स्टूडियो के अंदर जो बाय डिफॉल्ट एक प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं, जो बाय डिफॉल्ट आपका काउंटर वाला जो कोड आता है वो सब मैंने हटा दिया और आप यहाँ देख सकते हैं मैंने सिंपल सा बॉडी पैरामीटर के अंदर टेक्स्ट विजिट को यहाँ लगा रखा है। ठीक है, तो टेक्स्ट विजिट हमारा हेलो वर्ल्ड शो कर रहा है और अभी हम यहाँ क्या करते हैं, इसको रैप कर देते हैं। पहले मैं टेक्स्ट की जो साइज है थोड़ी चेंज कर देता हूँ। साइज चेंज करने के लिए आपको पता ही है स्टाइल को यूज करते हैं हम, तो टेक्स्ट स्टाइल, और टेक्स्ट स्टाइल के अंदर हमारे पास में ऑप्शन होता है फॉन्ट साइज, और यहाँ पे मैं थोड़ी बड़ी साइज कर देता हूँ इस फॉन्ट की। तो ये साइज़ बड़ी हो चुकी है और अब मैं इस पर्टिकुलर टेक्स्ट विजिट को रैप कर रहा हूँ एक और विजिट से और उस विजिट का नाम है constrainedbox. ठीक है, तो हम ऑल्ट प्लस एंटर करते हैं और यहाँ पे आता है रैप विद अ विजेट, ठीक है। तो डायरेक्टली मैं इस चाइल्ड को, इस पर्टिकुलर टेक्स्ट विजेट को रैप कर सकता हूँ किसी भी और विजेट से। तो मैं यहाँ पे उस विजेट का नाम लिख देता हूँ कंस्टेंट। हाँ, एक चीज़ का ध्यान रखना है यहाँ पे आपको, जो कंस्टेंट बॉक्स होता है उसका एक ही चाइल्ड हो सकता है, ऐसा नहीं कि आप मल्टीपल चाइल्ड ले सकते हो। हाँ, अगर आप ऐसा कुछ देना चाहते हो तो कंस्टेंट बॉक्स के अंदर आप कॉलम ले सकते हो, स्टैक ले सकते हो, रो ले सकते हो, रैप ले सकते हो। ये सारे जो विजेट्स में जिनकी मैं बात कर रहा हूँ, ये सारे मल्टीपल विजेट्स को स्टोर करते हैं, मतलब मल्टीपल चिल्ड्रन होते हैं। तो फिर कंबाइंड एक बॉक्स के अंदर आप उन सारे विजेट्स के ऊपर भी ये मैक्सिमम और मिनिमम विड्थ का कॉन्सेप्ट लगा सकते हो, लेकिन बाय डिफॉल्ट जो कंस्टेंट बॉक्स होता है उसमें एक ही चाइल्ड आ सकता है, ठीक है। तो कंस्टेंट बॉक्स मैंने यहाँ पे ले लिया और कंस्टेंट बॉक्स ना एरर शो करेगा जब तक आप कंस्टेंट्स ऐड नहीं करोगे। चाइल्ड तो आपने ऐड कर रखा है, लेकिन यहाँ कंस्टेंट बॉक्स को यूज किस लिए किया जा रहा है, कंस्टेंट्स लगाने के लिए। तो इसीलिए हम क्या करेंगे यहाँ पे कंस्टेंट, और यहाँ पे हम प्रोवाइड करेंगे बॉक्स कंस्टेंट वाली क्लास के ऑब्जेक्ट को, और इस बॉक्स कंस्टेंट वाली क्लास के ऑब्जेक्ट के अंदर हमको मिलेंगे कुछ चार पैरामीटर्स। वो कौन कौन से हैं, minimum width, maximum width, maximum height and minimum height. तो इस तरीके से आप फिक्स कर सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ कर देता हूँ कि मैक्स विड्थ जो रहने वाली है ना मेरे इस पर्टिकुलर टेक्स्ट विजेट की, वो 200 रहने वाली है। मतलब कि ये जो चाइल्ड है ये कितना भी बड़ा हो जाए, लेकिन विड्थ जो है ये किसके अंदर आ रहा है, इस कंस्टेंट बॉक्स के अंदर आ रहा है, तो इसकी जो विड्थ है वो इससे बड़ी नहीं होगी। तो अब ये चला के देखते हैं अपन इसको। हालांकि यहाँ कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन अगर मैं यहाँ पे मल्टीपल टाइम हेलो वर्ल्ड लिख देता हूँ, ऐसा आपको लिखना नहीं, लेकिन मैं बात कर रहा हूँ कि जब आपका कंटेंट बहुत ज़्यादा होगा, ठीक है। ये मेरा कंटेंट हो गया और आप देख सकते हो कि यहाँ पे इसकी हाइट जो है, मतलब विड्थ जो है वो फिक्स हो चुकी है, ठीक है। और अगर मैं यहाँ चाहूँ तो एक मैक्सिमम हाइट भी दे सकता हूँ कि भाई इससे ज़्यादा इसकी हाइट भी नहीं होनी चाहिए, तो मैक्सिमम हाइट भी दे दी मैंने 200, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल। तो यहाँ पे हम और विजेट्स बनाते हैं। तो यहाँ पे मैं और कंटेंट ऐड कर रहा हूँ सो that मैं चाहता हूँ कि कंटेंट बाहर जाए हाइट से और मेरे को पता चले कि यहाँ पे क्रॉप हो रहा है कि नहीं हो रहा है। अभी आप देख सकते हैं कि कितना सारा कंटेंट डाल दिया, लेकिन ये इतने ही हेलो वर्ल्ड प्रिंट हुआ है, ठीक है। आप एक और चीज़ कर सकते हैं, टेक्स्ट के अंदर एक टेक्स्ट ओवरफ्लो का ऑप्शन होता है, जिससे कि जब भी टेक्स्ट क्रॉप हो जाता है, उस पर्टिकुलर जगह पे नहीं दिख रहा होता है, तो वहाँ पे हम ये दिखा सकते हैं डॉट डॉट की हेल्प से या कोई भी एक एक्सप्रेशन की हेल्प से कि ये जो चीज़ है ये कंप्लीट नहीं है, यहाँ पे जितना आपको दिख रहा है वो ये कंटेंट है, इसके आगे भी और कंटेंट है। तो वहाँ पे अब आपने देखा हो कई बार ऐसे डॉट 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 आ जाता है, जिसका मतलब कि क्या है कि यहाँ पे जो कंटेंट है वो क्रॉप हो चुका है। तो हमको भी कुछ ऐसा देखना है यहाँ पे, तो यहाँ पे होता है overflow text overflow dot dot fade. जैसे मैं फेड कर रहा हूँ तो आप यहाँ देखेंगे कि आपकी स्क्रीन के ऊपर ये फेड हो रहा है यहाँ पे, मतलब कि और ज़्यादा इसमें कंटेंट है इस टेक्स्ट विजेट के अंदर, बट यहाँ पे पॉसिबल नहीं है, वो विजिबल नहीं हो रहा है, ठीक है। ये सिर्फ बताने के लिए आपको कि कॉन्स्टेंट बॉक्स कहाँ यूज में आएगा, तो इसीलिए मैंने आपको यहाँ पे कंटेंट बहुत ज़्यादा लगाया, क्योंकि देखो हेलो वर्ल्ड हेलो वर्ल्ड लिखने का मेरा मेन मोटो नहीं है। मेरा मेन मोटो क्या है कि आपका जो कंटेंट है वो मल्टीपल लाइन्स का हो सकता है, बहुत ज़्यादा कंटेंट हो सकता है, बट आप चाहते हैं कि यार ये फिक्स्ड ही रहे, इतनी विड्थ और इतनी हाइट ही कंज्यूम करे, तो उस केस में आप कंस्टेंट बॉक्स को यूज़ कर सकते हैं। एक और एग्जाम्पल समझ लेते हैं यहाँ पे, जैसे कि ये टेक्स्ट विजेट था, तो टेक्स्ट विजेट की जगह मैं यहाँ पे एक बटन ले लेता हूँ, एलिवेटेड बटन।
इसमें हमको दो चीज़ें पास करनी ही पड़ेगी, एक होता है ऑन प्रेस्ड और एक होता है आपका चाइल्ड विजिट। चाइल्ड में कोई विजिट पास करना होगा तो मेरे को टेक्स्ट दिखाना है, तो मैं यहाँ पे टेक्स्ट ले लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो मैक्सिमम विड्थ है वो 200 है, लेकिन मिनिमम अपन ने डिसाइड नहीं करी। अगर मैं यहाँ पे मिनिमम डिसाइड करता हूँ, मिन विड्थ मैं कह देता हूँ 200 है और मैक्सिमम जो है वो मेरी 300 है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो मेरा मैक्सिमम विड्थ मैंने लिए वो तो 300 है, लेकिन मिनिमम विड्थ मैंने 200 लिए, तो बटन की आप देख सकते हैं विड्थ जो है वो 200 हो चुकी है ऑटोमेटिकली। क्यों हो चुकी है? क्योंकि मिनिमम 200 ही होगी इसकी विड्थ, ठीक है। और मैक्सिमम कब होगा कि जब मैं इस पर्टिकुलर बटन के ऊपर जो कंटेंट है वो बढ़ता जाएगा और वो कहाँ जाके रुक जाएगा, 300 पे जाके रुक जाएगा। उस विड्थ से ज़्यादा के कंटेंट आता है उस पर्टिकुलर बॉक्स के अंदर जो कि कंस्टेंट के अंदर है, तो वो कंटेंट वहां नहीं दिखेगा, वो क्लिप हो जाएगा या फिर नीचे वाली लाइन पर आ जाएगा। अगर हमने हाइट को मैनेज नहीं कर रखा है, अगर मैंने मिनिमम हाइट दे रखी है तो मिनिमम हाइट लेगा। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मैक्सिमम हाइट मैंने 100 दे रखी है, मैं यहाँ पे एक मिन हाइट दे देता हूँ, फॉर एग्जाम्पल 100 ही देता हूँ और मैक्सिमम दे देता हूँ 300। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जैसे ही मैंने मिन हाइट जो है 100 करी है तो ऑटोमेटिकली आप इस बटन की जो मिनिमम हाइट है वो देख सकते हैं कि यहाँ मिनिमम हाइट कितनी आ चुकी है, 100 आ चुकी है। फॉर एग्जांपल ये एक बटन के केस में तो विड्थ के कॉन्सेप्ट में यूज में आएगा, मिनिमम और मैक्सिमम विड्थ के कॉन्सेप्ट में। लेकिन अगर आप कोई और कंटेंट शो करवा रहे हैं या कोई डिजाइन फॉर्मेशन ऐसा बना रहे हैं जिसमें आपको फिक्स करना है कि इतना मिनिमम विड्थ ही होना चाहिए और इतना ही मैक्सिमम होना चाहिए, इतनी ही इसकी हाइट होनी चाहिए मैक्सिमम, इतनी ही मिनिमम हाइट होनी चाहिए, तो उस केस में आप कंस्ट्रेंट विजेट को अपने फ्लटर एप्लीकेशन के अंदर इंप्लीमेंट कर सकते हैं। तो आज की क्लास के लिए इतना ही, thank you.